Namaskar dosto, आपके अपने चैनल Ankit gurukul चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएससी फाइनल ईयर भौतिक विज्ञान के प्रश्न पत्र वन के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में। देखिए दोस्तों, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज है, यानी ये ट्वेंटी एट बीस प्रश्नों वाली ये मार्केट में अस्सी रुपये की आती है। आप चाहें तो मार्केट से इसे खरीद सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें very very most important question दिए रहते हैं। ये यहाँ पे दिया है very very most important question और बीएससी फाइनल ईयर की ये ट्वेंटी है। इसके द्वारा हम थोड़े बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, चलते हैं आगे बढ़ते हैं। क्या दिया हुआ है पहला क्वेश्चन। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, यूनिट वन यानी इकाई वन। प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है? प्रकाश विद्युत प्रभाव के प्रायोगिक निष्कर्ष लिखिए। इसे समझाने में चिर सम्मत सिद्धांत क्यों असफल रहा? प्लांक के क्वांटम सिद्धांत द्वारा आइंस्टीन ने इसे किस प्रकार समझाया? तो देखिए दोस्तों, ये कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये इंदौर, भोपाल, जबलपुर, सागर इन यूनिवर्सिटी में पूछा गया है, यानी इंदौर की यूनिवर्सिटी, भोपाल की, जबलपुर की, सागर की और भी यूनिवर्सिटी में ये पूछा गया है। लेकिन यहाँ पे क्या है, जगह कम है, इसलिए थोड़ी बहुत यूनिवर्सिटियों के नाम लिखे हैं। लेकिन ये very very most important question है। तो देखिए दोस्तों, चलते हैं इसको समझते हैं। क्या दिया हुआ है, जब किसी धातु तल, यानी जैसे कोई भी धातु तल हो, यानी धातु कई प्रकार की होती हैं, उन धातुओं में से किसी एक धातु को ले लियो अपन। जैसे मान लो उदाहरण के लिए हमने क्या लिया, जस्ते की प्लेट ले ली, एक जस्ते की प्लेट ले ली। अब जस्ते की प्लेट पे क्या करेंगे हम, पराबैंगनी प्रकाश डालेंगे, यानी पराबैंगनी जो किरणें होती हैं सूर्य से आती हैं, उन पराबैंगनी प्रकाश को हम डालते हैं जस्ते की प्लेट पे। तो क्या होगा, तो धातु तल से इलेक्ट्रॉन मुक्त होकर उत्सर्जित होने लगेंगे। यानी क्या होता है, पराबैंगनी जब प्रकाश डाला जाता है किसी धातु की प्लेट पे, उदाहरण के लिए जस्ते की प्लेट ली हमने, तो क्या होता है, मुक्त होकर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। इस घटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव तथा उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन को प्रकाश इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। यानी इस घटना को क्या कहते हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव, और इस घटना इससे जो इलेक्ट्रॉन उसका उत्पन्न होते हैं उसे प्रकाश इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। तो इसके कुछ मुख्य तथ्य हैं। यहाँ पे क्या दिया है, प्रकाश विद्युत प्रभाव के प्रायोगिक निष्कर्ष लिखिए। ये प्रायोगिक निष्कर्ष हैं जिनको आप पढ़ सकते हैं। क्या दिया हुआ है इसमें, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा, यानी जो उत्सर्जित होते हैं इलेक्ट्रॉन उनकी अधिकतम गतिज ऊर्जा आपतित प्रकाश की आवृत्ति पर निर्भर करती है। यानी जो आपतित प्रकाश होता है, पराबैंगनी प्रकाश जो हमने डाला था, उसकी आवृत्ति पर निर्भर करती है, ना कि आपतित प्रकाश की तीव्रता पर। यानी ये आपतित प्रकाश की तीव्रता पर निर्भर नहीं करती है। आप दोस्तों यहाँ पे चार जरूरी नहीं है, आप चार ही पॉइंट याद करो, आप तीन भी कर सकते हैं। अगला क्या है, धातु सतह पर प्रकाश के गिरते ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। यानी जैसे ये जस्ते की प्लेट है, उदाहरण के लिए हमने ये जस्ते की प्लेट ली थी, जब इसकी सतह पर प्रकाश की किरणें जाती हैं तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं। अगला है, प्रकाश इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन तभी संभव होता है जबकि धातु तल पर आपतित प्रकाश की आवृत्ति भी यानी उसकी आवृत्ति भी है, एक निश्चित न्यूनतम we zero से अधिक हो, यानी we zero से ये भी अधिक है, यानी इससे अधिक होनी चाहिए। इस न्यूनतम आवृत्ति we zero को दी गई धातु तल की दहली आवृत्ति कहते हैं, यानी इसे क्या कहते हैं, दहली आवृत्ति। तो देखिए दोस्तों, आप इनमें से चार ही कर सकते हैं। अगला देखते हैं हम चौथा क्या है, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपतित प्रकाश की तीव्रता पर निर्भर करती है, ना कि उसकी आवृत्ति पर। किस पर निर्भर करती है? उसकी तीव्रता पर निर्भर करती है, उसकी आवृत्ति पर निर्भर नहीं करती। तो अगला क्या चलते हैं, अभी यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ गया, क्या आ गया, इसे समझाने के लिए चिरसम्मत सिद्धांत क्यों असफल रहा, यानी चिरसम्मत सिद्धांत क्यों असफल रहा, इसके निष्कर्ष यहाँ पे ये दिए हुए हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं और इनको याद करें। इनको आपको याद ही करना पड़ेगा क्योंकि इनमें समझाने के लिए कुछ नहीं है। क्या दिया हुआ हम थोड़ा पढ़ लेते हैं। चूँकि प्रकाश तरंग द्वारा संचरित ऊर्जा धातु तल के प्रकाशित क्षेत्रफल में उपस्थित सभी इलेक्ट्रॉनों में वितरित होगी, यानी जितने भी इलेक्ट्रॉन है प्रकाशित क्षेत्रफल, यानी जैसे कोई क्षेत्रफल है धातु का, उसमें सभी में इलेक्ट्रॉन वितरित होंगी। अतः इलेक्ट्रॉन द्वारा उत्सर्जन के लिए आवश्यक ऊर्जा संचित करने में कुछ समय लगना चाहिए, यानी जो ऊर्जा संचित होगी उसमें थोड़ा बहुत समय लगना चाहिए। जबकि प्रयोग द्वारा पाया गया कि धातु तल पर प्रकाश डालते ही उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं, यानी कि ये बात गलत है। यहाँ पे क्या दिया, चिरसम्मत सिद्धांत क्यों असफल रहा, इसी कारण ये चिरसम्मत सिद्धांत असफल रहा, यानी इसमें ये गलत बात दी है, इसलिए चिरसम्मत सिद्धांत गलत रहा, यानी चिरसम्मत सिद्धांत असफल रहा। अगला है चिरसम्मत सिद्धांत के अनुसार आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर तरंगों का आयाम बढ़ेगा, यानी चिरसम्मत सिद्धांत कहता है कि आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ाएंगे तो आयाम बढ़ेगा, जिससे तरंगों द्वारा संचरित ऊर्जा बढ़ेगी, यानी जो तरंगों द्वारा संचरित ऊर्जा, यानी जो संचित की गई ऊर्जा है वह बढ़ेगी। फलतः धातु से मुक्त इलेक्ट्रॉनों को अधिक ऊर्जा मिलेगी, यानी जिससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉनों को अधिक ऊर्जा मिलेगी। अतः उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा बढ़नी चाहिए, जो कि प्रायोगिक तथ्य के विपरीत है, यानी जो प्रायोगिक तथ्य यहाँ पे जो हमने पढ़ा था इसके ये विपरीत है, तो इसलिए ये असफल रहा चिरसम्मत सिद्धांत। तो अगला तीसरा क्या है, चिरसम्मत सिद्धांत के अनुसार यदि आपतित प्रकाश की तीव्रता इतनी है कि यह धातु के इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए पर्याप्त ऊर्जा प्रदान कर सके तो आपतित प्रकाश की आवृत्ति चाहे कुछ भी हो, यानी उसकी आवृत्ति कुछ भी हो, धातु तल से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने चाहिए, यानी आपतित प्रकाश जो हम आपतित प्रकाश डालेंगे उसकी आवृत्ति कुछ भी हो, लेकिन उससे इलेक्ट्रॉन निकलने चाहिए। जबकि प्रयोगों द्वारा पाया गया कि इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन के लिए आपतित प्रकाश की आवृत्ति एक निश्चित आवृत्ति we zero से अधिक होनी चाहिए, यानी ये भी फेल हो गया, इसलिए चिरसम्मत सिद्धांत असफल रहा। ये तीन टॉपिक हैं, यानी तीन बिंदु हैं, इनको आप अच्छे से याद कर सकते हैं। और देखिए अब अगला क्वेश्चन इसी में क्या दिया हुआ है, इसे प्लांक के क्वांटम सिद्धांत द्वारा आइंस्टीन ने इसे किस प्रकार समझाया, यानी प्लांक के जो क्वांटम सिद्धांत था उसके द्वारा आइंस्टीन ने इसे किस प्रकार समझाया। अब हम इसको देखते हैं। क्या दिया हुआ है, आइंस्टीन द्वारा व्याख्या। सन 1905 में आइंस्टीन ने प्लांक द्वारा प्रतिपादित क्वांटम सिद्धांत को आधार मानकर प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या की। इन्होंने क्या किया, आइंस्टीन ने प्लांक द्वारा प्रतिपादित क्वांटम के सिद्धांत को आधार मानकर प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या की, जिसके अनुसार प्रकाश छोटे-छोटे बंडलों तथा अथवा सॉरी अथवा पैकेटों के रूप में पाया जाता है। यानी जो प्रकाश है वो छोटे-छोटे बंडलों अथवा पैकेटों के रूप में प्रकाश के वेग में गमन करता है। यानी प्रकाश की जो संरचना है वो छोटे-छोटे बंडलों के रूप में है या फिर छोटे-छोटे पैकेटों में। ये आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़े होंगे। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको आप बड़ी आसानी से याद कर लोगे। तो इस इसमें कुछ नहीं है, प्रकाश क्या है, छोटे-छोटे बंडलों के रूप में पाया जाता है या फिर छोटे-छोटे पैकेटों के रूप में, और इसको क्या कहते हैं, फोटोन कहते हैं। प्रकाश के इन बंडलों को फोटोन कहते हैं। प्रत्येक फोटोन की ऊर्जा एच बी बराबर एच सी अपॉन लैम्डा होती है, जहां एच प्लांक नियतांक जिसका मान यहाँ पे दिया हुआ है six point six into ten की पावर माइनस के thirty four joule into second, भी प्रकाश विकिरण की आवृत्ति तथा लैम्डा तरंग दैर्ध्य है। तो ये तो आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे चलते हैं, आइंस्टीन के अनुसार प्रकाश की तीव्रता इन्हीं फोटोनों पर निर्भर करती है। यानी आइंस्टीन के अनुसार प्रकाश की तीव्रता इन्हीं फोटोन यानी इन्हीं बंडलों पर निर्भर करती है। जी हमने यहाँ पे पढ़ा है बंडलों, छोटे-छोटे बंडलों या पैकेटों, तो इन्हीं पैकेटों या बंडलों पर निर्भर करती है। जब आवृत्ति भी का विकिरण किसी धातु तल पर डाला जाता है तो प्रत्येक आपतित फोटोन की ऊर्जा एच बी होती है। यानी पहले एच था और ये विकिरण डाला जाता है तो क्या हो जाती है, एच बी हो जाती है, जो धातु के भीतर उपस्थित इलेक्ट्रॉन को प्राप्त होती है। यानी जो धातु के अंदर इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं वह ऊर्जा जो एच इंटू we हो गई ना, एच बी और एच थी पहले विकिरण में मिल गई तो एच भी हो गई, ये दोनों मिलके जब धातु पर डाली जाती हैं तो ये ऊर्जा इलेक्ट्रॉनों को प्राप्त होती है। यह ऊर्जा निम्नलिखित दो प्रकार के से व्यय होती है, यानी ये दो प्रकार दिए हुए हैं, इसके द्वारा ये ऊर्जा व्यय होती है। आप चाहें तो उनको याद कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते, यानी आपको करना है तो कर लें, नहीं तो थोड़ा थोड़ा लिख के आ जाएँ, कोई अंतर नहीं पड़ेगा। ऊर्जा का कुछ भाग धातु के भीतर से धातु के तल तक मुक्त इलेक्ट्रॉन को लाने में व्यय होता है, यानी ऊर्जा का जो कुछ भाग होता है जो धातु के, के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको बाहर लाने में व्यय हो जाता है। इस ऊर्जा को धातु का कार्यफलन या दहली ऊर्जा कहते हैं, यानी इस ऊर्जा जो ऊर्जा निकलती है उसको धातु का कार्यफलन या हम दहली ऊर्जा कहते हैं। किसी धातु का कार्यफलन वह न्यूनतम ऊर्जा है जो उस धातु के भीतर से मुक्त इलेक्ट्रॉनों को उसके तल तक लाने के लिए आवश्यक होती है, यानी वह ऊर्जा है दहली ऊर्जा जो किसी धातु से मुक्त इलेक्ट्रॉनों को बाहर लाने से, या फिर आप यहाँ तक कर सकते हो ये दूसरी परिभाषा हो गई यहाँ से स्टार्ट। किसी धातु के कार्यफलन वह न्यूनतम ऊर्जा है जो उस धातु के भीतर से मुक्त इलेक्ट्रॉनों को उसके तल तक लाने के लिए आवश्यक होती है। यानी जो धातु के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको बाहर तल तक लाने के लिए जो ऊर्जा का उपयोग होता है वो कार्यफलन ऊर्जा होती है। आप कार्यफलन ऊर्जा को ही दहली ऊर्जा कहते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप चाहें तो यहाँ से यहाँ तक कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक, बस इन दोनों में एक ही परिभाषा है, यानी ये अलग-अलग नहीं है, एक ही है। इसका मान भिन्न भिन्न धातुओं के लिए भिन्न भिन्न होता है, यानी जितने अलग-अलग धातु होंगी, जिस जितनी भी प्रकार की धातु होती हैं सभी के लिए इसका मान भिन्न भिन्न होता है, यानी अलग-अलग होता है। इसे अक्षर पाई द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। यदि धातु तल की दहली आवृत्ति we zero दहली तरंग दैर्ध्य लैम्डा जीरो है तो धातु का कार्यफलन, ये धातु का कार्यफलन होगा, इसको आपको याद करना पड़ेगा। ऊर्जा का शेष भाग धातु तल पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों को गतिज ऊर्जा देने में प्रयुक्त होता है, यानी जो बाकी का बचता है वो गतिज ऊर्जा देने में प्रयुक्त होता है। यदि उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान एम और वेग बी हो तो इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा ई, ई के बराबर one upon two M V square होगी। अतः ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के द्वारा ये फोटोन द्वारा दी गई ऊर्जा बराबर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम गतिज ऊर्जा प्लस धातु का कार्यफलन, या फिर ये हम ऐसे लिख सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ तक लिख सकते हैं और अगर आप चाहें तो यहाँ तक भी लिख सकते हैं। तो ये थोड़ी याद करने वाली चीज़ है, इसको आप याद कर सकते हैं। मुझसे जितना बना मैं आपको उतना समझा दिया। अगर इसमें कोई गड़बड़ दिखाए तो कमेंट कर देना, और कोई अगर गलती हो गई हो तो सॉरी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।